वेलकम स्टुडेंट्स कैसे हैं सभी आपका अपने चैनल कुइक साइंस में बहुत-बहुत स्वागत है जैसा कि हम सीटर्ट साइंस पेपर 2 के लिए तैयारे कर रहे हैं और उसमें हम प्रीवेस यर कोशन पेपर सॉल्यूशन की सिरीज देख रहे हैं 2021 की और उसी में आज हम हमारी क्लास है जिसमें हम फिर से पेड़ागोजी की जो दस कोशन है वो देखने वाले हैं जो हमारे 31 दिसंबर 2021 में पूछे गए ये सिरीज मोस्ट इंपॉर्टन है जो भी बच्चे 2022 का एक्जाम देने जाएंगे अगर किसी ने ये सिरीज स्टार्टिंग से नहीं देखी है तो आई बटन में एक प्लेलिस्ट का लिंक आ रहा होगा जैसी आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप क्लास बन पर पहुँच जाएंगे जिसमें आपको सबसे पहले 2021 के कंटेंड के कोशन मिल जाएंगे और अब लास्ट में ये पैड़ागोजी के कोशन है जो की बहुत ज बना विज्ञान अध्यन के संदर्व में निम्न में से क्या कभी भी सही नहीं हो सकता ये हमको यहाँ पर बताना है इन चार आप्शन में पहला आप्शन क्या है दे इवाल्व ऑफजर्वेशन आइडेंटिफिकेशन और पैटरन और हाइपोथेसिज फॉर्मूलेशन बिल अध्यन में होता है तो ये पॉइंट तो सही है और हमें गलत बताना है दे इवाल्व डिवाइजिंग क्वालिटेटिव और मैथेमेटिकल मॉडल एंड डिड़क्टिंग देर कॉंसिक्वेंसे बिल्कुल ये भी हम साइंस के थुरू करते हैं इसमें गुणात्माग या ग हमारा पॉजिटिव पॉइंट हो जाएगा दे रिले ओल्ली ओन जब भी मैंने बताया भी था पहले जब भी एक पाटिकुलर शब्द जाया है उनली तो वह कभी भी साइनस में सही नहीं होता है कि इसमें बोल दिया क्या दे रिले ओल्ली ओन सेंसोर्यल डेटा एस दा अल् नियात्मक प्रमाणों के लिए केवल इंद्रिय जनित आंकडों पर निर्भर होता है, साइंस ऐसा बिल्कुल नहीं होता, इंद्रिय जनित मतलब जो हमारी इंद्रियां, यसे हमें इंद्रियां हमारी 5 सेंस ओर्गन होते हैं, सुनना, देखना, टेस्ट करना, तो क्या इनके बेसिस पर हम साइंस में कोई निर्ने निकालते हैं, जो हमें दिखा बज जो हमें सुना नहीं, साइंस में तो हम क्या करते हैं, सैल से क्या करते हैं, तथ्यों की जाच करते हैं, उनकी रिसर्च करते हैं, उन पर हम डिबेट करते हैं, वो सारी चीज़े होते हैं, और इसमें आंसर होना चाहिए बागी फूर्थ ऑप्शन भी देख लेते हैं दे इम एट वेरिफिकेशन फॉल्सिफिकेशन ओफ थियोरी ओजर्वेशन एंड कंट्रोल एक्सपेरिमेंट बिल्कुल इसका मुख्य उद्देश्य अवलोकनों तथा नियंतर्ण प्रियासो द्वारा सिध्धानतों की पुष्टी करना कि वो जूटे हैं या सच्ची हैं यही तो हम देखते हैं जो भी हमारे तथ्या होते हैं सिध्धानत होते हैं उनकी पूरी पुष्टी करी जाती है विक्यान में यह साई चीज़े होती हैं तो थर्ड जो option है वो यहां पर गलत है कि खाली जो इंद्रियों जनित जो है उनी पर जो आकड़े हैं उनके माध्यम से ही निर्भर करते हैं जितने भी हमारे निर्णियात्मक प्रमाण होते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि वो सिर्फ sense organ पर ही depend होते हैं science में हम उनमें experiment करते हैं research करते हैं उनके पूरे evidence search करते हैं तब जाकर वो चीजे होती है तो third point जो है वो यहां पर गलत हो जाएगा next question देखते हैं question number second जो एक्जाम में बना all of the following practices may be helpful in developing rational thinking except निम्न में से किसके अतिरिक्त अन्य सभी तर्क संगत सोच मतलब logical thinking यहां पर जो rational thinking है उससे मतलब क्या है logical thinking को विक्सित करने के लिए उप्यूकत हैं सिवाए किसके यह हमको बताना है मतलब यहां पर हमको फिर से negative point देखना है कि जो हमारे अंदर तर्क संगत जो सोच है वो विक्सित करने में मदत नहीं करेगा encouraging skepticism बिल्कुल संदेहवाद को प्रोसाहित करना science में संदेहवाद होता है चीजों को लेकर संदेह होता है और बच्ची क्लास में भी ऐसे question पूछते हैं कि मैं यह चीज क्यों हो रही है बच्चे direct उन पर believe नहीं करते तो संदेहवाद को प्रोसाहित करना पड़ता है तभी तो क्या होता है तर्क संगत जो सोच है जो आपकी logical thinking है वो कहीं न कहीं develop होती है तो यह इसमें सही हो जाएगा second क्या कह रहा है avoiding controversial issues विवाद सपत जो मुद्ध है उनसे बचना तो यहीं यहाँ पर हो जाएगा जाएगे controversial issues होते हैं उनसे बचना नहीं है उनको तो class में even discuss करना है यहाँ न कहीं जो controversial issues होते है जब हम उन पर discussion करते हैं तो उनसे बच्चों की जो तर्क संगत सोच है वो विख्सित हो रही है और यहाँ पर तो क्या है कि नसे हमें बच्चना है उनको हमें avoid करना है तो यहीं यहाँ पर negative point हो जाएगा it means option second ही जो है वो यहाँ पर हमारा answer होगा बाकी third fourth option भी देख लेते हैं looking for cause effect relationship बिल्कुल कारण परिणाम संबंदों को खोजना कोई भी परिणाम है उसके पीछे क्या कारण है वो चीज़े तो बिल्कुल उसको खोजने से क्या होगा आपकी जो rational thinking है जो तर्क संगत सोच है कहीं ना कहीं वो विक्सित होगी consulting reliable and literature in science विश्विशनिया फिग्यानिक साहित्यों से परामर्ष लेना बिल्कुल उनसे परामर्ष लेने से भी आपकी logical thinking जो है वो कहीं ना कहीं develop होगी तो second point ही यहाँ पर negative हो जाएगा और यही हमारा answer हो जाएगा next question 3 निम्न में से कौन सा कथन विग्यानिक परकिर्या की सही व्याख्यान करता है which of the following is more accurate description of scientific method यह हमको यहाँ पर बताना है चार option में it is a fixed sequence of seven step followed by a scientist for doing science यह तो कभी नहीं होगा कि कोई भी scientific method अगर हम अपना रहे हैं तो उसमें सिर्फ क्या होगा 7 step होंगे किसी भी चीज़ को करने के लिए यह तो बिल्कुल गरत है यह विज्यान के अध्यन के लिए विज्यानी को द्वारा प्रती पादित साथ चर्णों का एक निश्चित करम होता है नहीं विज्यानिक प्रकिर्या में तो अलग-अलग step हो सकते हैं किसी भी problem को solve करने के लिए तो यह तो नहीं होगा फिर क्या कहता है यह हो सकता है यह विज्यारों का एक सायोजग है जिसका किसी निश्चित करम में होना अवश्यक नहीं है कोई भी प्रकिर्या विज्यानिक प्रकिर्या कर रहे है तो ज़रूरी थोड़ी है उसमें fix number of step होंगे उसमें कितने भी step हो सकते हैं वो तो हमारे विचारों का सायोजग है जिसमें कोई भी निश्चित करम होना अवश्यक नहीं है तो यह point हमारा सही हो सकता है विज्यानिक प्रकिर्या के बारे में scientific method के बारे में बाकी third point पी देख लेते हैं इस टाइम टेस्टेड मैथड और which popular hypothesis formulation is an essential part ये एक समय प्रमानित विदी है नहीं विज्यानिक प्रकिर्या कभी भी time bound नहीं होती जिसमें परिकल्पना का निर्मान एक अवश्यक भाग है तो ये भी यहां पर कुछ नहीं है विज्यानिक प्रकिर्या के कोई ऐसे उसमें कोई clause या and condition नहीं होती वो तो बस situation पर depend करता है और उसी के हिसाब से हमारी जो विज्यानिक प्रकिर्या है scientific method है वो work करते है उनमें कोई भी term or condition या कोई भी clause जो है वो नहीं होता तो ये भी यहां पर सहीं होगा यह विज्यान की एक प्रचलित विधी है जो चैनित आंकडों पर अत्यधिक निर्भर करती है नहीं ये भी नहीं होगा इस अ पॉपुलर method used in science विच रिलाई heavily और data data पर बिलीव करती है scientific method नहीं मैंने बता दिया इसमें कोई भी term and clause नहीं होते है scientific method तो बस क्या होता है हम कोई भी situation है किसी भी निसकर्ष पर किसी भी conclusion पर हमें जाना है तो उसको लेकर हम जो भी चीज़े करेंगे जो भी हमारा thought process होगा वो हम करते हैं उसमें कोई भी particular step जो है वो नहीं होते तो option number second जो है वो यहाँ पर बिल्कुल सही description करेगा किसके बारे में दग्यानिक प्रकिरिया या scientific method के बारे में next question 4 what does inferring means in science विग्यान में निसकर्ष निकालने का क्या आर्थ होता है चलिए चार option देखते हैं बहुत बार हम inference देखते हैं inference क्या होता है particular एक निसकर्ष की हमने एक बात बोल दी कुछ भी चीज observe करी उसके बाद जो हमें conclusion मिला वही हमारा inference होता है वही हमारा निसकर्ष होता है तो चलिए चार option देखते हैं actively using the sense to make direct description of some aspect of the physical word नहीं ये नहीं होगा फिर से senses की बात हो रही है नहीं ये निसकर्ष नहीं होता कि बहुत तिक जगत के कुछ पहलों की स्पष्ट व्याख्या करने के लिए इंद्रियों का सकेरिया उपयोग करना इसका कोई connection नहीं बैट रहा है next option देखते हैं generating explanation for valid observation बिल्कुल तर्क संगत अवलोकनों के लिए स्पष्टिकरण गर्णना जैसे हमने पढ़ा sound के बारे में हम पढ़ते हैं द्वनी के बारे में पढ़ते हैं और उसमें हम देखते हैं कि जो द्वनी होती है न वो जो solid माध्यम होती है उनमें तैजी से गमन करती है अस compared to air या Liquid जैसे कि हम देखते हैं train की पट्री पे अगर आप जो ट्रेन की पटरी है उस पर कान रख देंगे न अपना तो आपको जो ट्रेन आ रही है दूर से उसकी आवाज जल्दी सुनाई दे जाएगी as compared to हवा से क्यों क्योंकि जो sound है वो क्या होता है कि solid में fast travel करती है तो यह चीज आपने observe करी और उसके बाद आपने एक निसकर्ष एक inference निकाला किया कि sound travel faster in solid medium तो वो एक निसकर्ष निकल कर आया आपकी एक observation से तो यही आपका निसकर्ष होता है कि generating explanation for valid observation तर्ग संगत जो अवलोकन है उनके लिए इस पश्टी करण जो है वो हम गड़ती है वही हमारा inference होता है निसकर्ष होता है तो option second ही हमारा answer बाकि option भी देख लेती है the process of minimizing personal biases in observation अब लोकनों में निजी जो पूरवाग रहो को कम से कम जगह देने की विधी होती है यह भी नहीं होगा बहुत तिक जगत के विशयों में प्रमानों को इकत्यत करने की प्रकिर्या होती है यह कि process of generating fact about the physical world नहीं यह ऐसा कुछ नहीं होता जो होता है वो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है तो option second यहाँ पर हमारा answer है next question देखते हैं fifth in order to encourage student from diverse background to study and do science comfortably which of the flowing strategies will not be appropriate वो हमको यहाँ पर बताना है विविन प्रश्ट भूमियों के जो छात्र हैं उनको विज्यान को समझाने और सुगमता पूर्वक करने के लिए प्रोसाहिर करने के लिए निम्न में से कौन सी योजना उप्युक्त नहीं है यह पूछ रहा है कौन सी योजना उप्युक्त नहीं होगी वो हमको यहाँ पर कहों के हैं तो सीधी सी बात हम ऐसे एक्जामपल लेंगे जो रूर से भी हो अर्बन से भी हो और ट्राइबल से भी हो अपनी एक्स्प्लेनेशन में ताकि बच्चों को भीगभा फील ला हो अपनी व्याख्यान में ग्रामी शहरी और जंजातिय संदर्वों के जो उधरन हैं तो हम सम्मिलित करेंगे क्यों क्योंकि जो बच्चे हैं वो बिभिन प्रश्ट भूमियों से आए वे हैं तो यह पॉइंट हो गया पॉजिटिव और हमें ढूना था निगेटिव पॉइंट सेकेंड ऑप्शन क्या बोलता है है वाविंग हाई एक्सपेक्टेशन फ्रॉम स साइनिटिफिक टालेंटिड स्टूडेंट वाइल हैं एविंग ओडरेट एक्सक्टेशन फोल्स हुज फॉम दोस हुईक्टा एक्सेशन फ्रॉम दोस हुद सsनावेश लगए सॉनदिया जाता है इंक्लूजव एक्डूकेशन पर बल दिया जाता है वियुए हॉन दना द उनसे हमें अपेक्षाइन नहीं रखनी चाहिए तो यहां पर निगेटिव ही पॉइंट है और निगेटिव पॉइंट ही हमको बताना था तो ऑपसें सेकेंड ही हमारा आंसर होगा बागी दोनों पॉइंट भी देख लेते हैं अपने आपको प्रस्तुत करना है एक शिक्षक के तौर पर यह है तरशाना कि आप विग्यान का अध्यान करने के लिए तयार हैं और अपने आपको एक आधर शुरूप में प्रस्तुत करना जब आप अच्छी नौलेज रखते हैं और आप यह दिखा पाएंगे कि बच्चो बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है आप खुद उसकी बहुत डीपली नौलेज रख रहे हैं तबी बच्चों का इंटरस्ट भी उसमें जगेगा तो यह पॉइंट भी सही है विग्यान में उध्यम के लिए सभी संस्कृतियों के व्यक्तियों के योगदान को उजागर करना बिलकुल क्योंकि हाँ पर हम हर चीज को इंक्लूड करती है साइंस में तो बाइ एंफेसाइजिंग दा कॉन्टिबूशन ओफ पीपल फ्रॉम औल कर्चर टू दा एंटर्प्राइज ओफ साइंस यह चीज भी पॉजटिव होगी निगेटिव नहीं होगी मल्टिपर कर्च इस कोशन 6 विच ओफ दा फ्लोइंग वोड नॉट भी हेलफुल इन एससिंग स्टुडेंट कॉन्सेप्चुल अंडरस्टेंडिंग इन साइंस यहां पर हम बच्चे का फिर से मुल्यांकन कर रहे हैं तो विज्ञान में विध्यार्तियों की संकल्पनात्मक समझ का मुल्य करना है हमें जो उसकी कॉंसेप्चुल अंडरस्टेंडिंग है उसका मुल्यांकन करना है तो कौन यहां पर सही नहीं होगा कौन सा मैथट सही नहीं होगा वह हमको यहां पर बताना है अनलाइजिंग स्टुडेंट्स परफॉर्मेंस ओन कॉंसेप्ट बेज इन्वेंटरी बिल्कुल जो concept के base पर उसने inventions की है, खोजे कर रहा है, उसके basis पर हम बच्चे की performance को analyze कर रहे हैं, ये बिल्कुल सही होगा, अधार्णा अधारित परिक्षाओं पर विद्धिहार्तियों की योग गता का visualization करना ये एक सही तरीका होगा मुल्यांकन का, listening carefully to student responses and reacting to their ideas, बिल्कुल ये भी positive point होगा, यहाँ पर विद्धिहार्तियों के उत्तरों को साफधानी पूर्वक सुनना और उनके विचारों पर प्रतिकेरिया देना, बिल्कुल जो बच्चों कह रहे हैं, उनको अच्छे से हम सुनेंगे, और फिर उन पर हम उनका प्रतिकेरि ये भी positive point है, चुनोती पूर्ण मानकों से तुलना करते हुए विद्धिहार्तियों को सीधा और इसपष्ट प्रति-पुष्टी करन देना, उनको feedback देना, कि आपने ये चीज गलत की है, ये चीज सही की है, इससे बच्चे अपनी कमियों को पता कर पाएंगे, और फिर उन भी answer नहीं होती, सुनिश्चित करना की विद्धिहार्ति जो है, प्रदक्त कार्या को समय पर जमा करें, बस उन से ये बोलना कि assignment को सही time पर जमा कर दो, आप उस basis पर बच्चों का मुल्यांकन करेंगे, जो बिल्कुल सही नहीं है, जो कि आजकल होता है, बड़े बड़े college म school में यही चीज़े होती है, बट हमें इनके basis पर बच्चों का मुल्यांकन नहीं करना चाहिए, ये बहुत ही बेकार method होता है, बच्चे क्या करते हैं, कहीं से भी copy करके उसको submit कर देते हैं, तो ये चीज़े नहीं होनी चाहिए, तो यही यहाँ पर negative point है, कि timely बच्चों से क collaborative learning effectively need to be, प्रभापूर सयोगात्मक अधिगम को प्रोसाहित करने के लिए सम्हू कैसा होना चाहिए, ये हमको बताना है, देखे, collaborative learning हो ये, collaboration के साथ हम learning कर रहे हैं, अधिगम कर रहे हैं, तो जो group का composition है, जो सम्हू का निर्मान है, वो कैसा होना चाहिए, देखे, जब भी आ होगा, तो वहाँ पर चीजे प्रॉपर थरीके से discuss नहीं हो पाएंगी, और वहाँ पर जो है, मतबेद और बहुत सारी problem जो है, फेस हो सकती है, तो group composition आपका small होना चाहिए, पहली बात तो, फिर दूसरी बात जो group है, वो हमारा homogeneous नहीं होना चाहिए, वो कि homogeneous क्या होता है, fix composition Limit में होती हैं चीजे, uniform है, मतब particular defined है, उसी के according होंगी चीजे, नहीं, तो homogeneous नहीं होगा, चीजे कहाँ पर कैसी होनी चाहिए, group कैसा होना चाहिए, वो heterogeneous होना चाहिए, uniform होना चाहिए, limit में नहीं होना चाहिए, fixed proportion होना चाहिए, तो group हो hetrogenous होना चाहिए, विस्म रूपी ह होना चाहिए और साथ में वो छोटा होना चाहिए तो option number four जो है वो यहां पर हमारा answer हो जाएगा next question eight in an english classroom the teacher while narrating a story mention a character who goes to the river for bringing drinking water nakul a student a innervented by asking whether drinking river water is safe because he is drinking water from a purifier at his home what should the teacher do यहां पर teacher को क्या करना चाहिए अंग्रेजी की कक्षा में कहानी सुनाते वक्त अध्यापिका एक पातर का उलेग करती है जो पीने का पानी लियाने के लिए नदी को गई है तो जो नकुल क्लास का एक बच्चा है वो बीच में टोकते हुए कहता है क्या नदी का पानी पीना सुरक्षित होगा वोकि वह तो अपने घर का जो purifier है उसका पानी पीता है तो अध्यापिका को यहाँ पर क्या करना चाहिए यह हमको बताना है बच्चा क्लास में बीच में टीचर को टोकता है और यह चीजे पूछ रहा है चार आप्शन दिये हैं तो बिल्कुल निगेटिव पॉइंट है साइंस के टम में बात हो रही है कि नकुल से हम यह कह दें कि यह कालपनी कहानी है इसमें तर्क नहीं खोजना चाहिए तो यह तो निगेटिव पॉइंट होगा बच्चे की जो तर्क संगत सोच है वो यहाँ पर हम उसको दबा देंगे जो हमको नहीं करना है तो निगेटिव पॉइंट यह आंसर नहीं होगा विध्यारतियों से कहें कि नधी से सीधे पानी पीना सुरक्षित नहीं और कहानी सुनना जारी रखें यह भी कुछ पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो नहीं पीना चाहिए और अपनी कहानी बतानी शुरु कर दी यह पॉइंट भी यहाँपर पॉजिटिव नहीं लग रहा थर्ड ओप्शन में टीचर क्या बोलती है तो लुज नहीं यह तो बिलुकुल ही निगर्टिव पॉइंट है विज्ञान सिक्षक जो है उससे आपको चर्चा करनी चाहिए तो कहीं ना कहीं जो बच्ची का पॉइंट है उस समय जो उसने रेज किया है वह टीचर वहां पर उसी वक्त उसको क्लियर करना चाहिए नहीं तो बच्ची के मन में जो कन्फूजन है बहुत जादा बढ़ जाए तो हम वहां पर बच्चे का ही जो है उसको ध्यान में रखते वे बच्चों से कहेंगे विद्यार के उसे कहें कि वे चर्चा करें और कारण बताएं कि सीजे नदी का पानी पीना क्यों सुरक्षित नहीं है हम बच्चों से कहें क्यों आप अपने घर का प्यूरीफायर का प तो यही option यहां पर बैस्ट होगा कि विद्यार्तियों से कहें कि वो चर्चा करें कि इसके पीछे क्या कारण है क्यों जो पानी है वो जो है हमको नहीं पीना चाहिए तो option number 4 ही यहां पर चारो option को देखते वे best suitable answer होगा कि अध्यापिका को क्या करना चाहिए विद्यार्तियों से वो कहें कि वो चर्चा करें वो डिसकस करें और reason बताएं why it is not safe to drink water directly from river तो option 4 हो गया यहां पर हमारा answer next question 9 which of the flowing would be helpful in making suggestion about remedial teaching to learner निम लिखित में से क्या चात्रों के उप्चारात्मक शिक्षण से संबंदे सुजाव देने में मदद करेगा यह pedagogy का simple question है तो कोई भी चीज का अगर हमें उप्चार करना है तो उसमें सबसे पहले क्या होना चाहिए समस्या की पहचान होनी situation निदानात्मक मुल्यांकन होगा उसके बाद ही हम उप्चारात्मक शिक्षण करेंगे रेमेडियल टीचिंग करेंगे तो option number 4 ही यहां पर हमारा answer हो जाएगा CDP में हम यह चीजे पढ़ते भी है next and last question देखती है question number 10 जो exam में बना इससे पहले request है वीडियो दिल से अच्छा कर दिया करें सबसे जादा आपके support की जरूरत है तो please video को share कर दिया करें इतनी उमीद जो मैं है वो आप से रख सकती है a student says that dyed seed of kidney bean जिसे हम राजमा बोलते हैं are non-living because they seem no more alive than a handful of pebbles पत्थरों की तरह what would be your response to his or her observation एक विद्ध्यारती यह कहता है कि राजमा के जो सूखे बीज होते हैं वो निर्जीव हैं क्योंकि वो एक मुट्टी भर कंकर से अधिक कुछ प्रतीत नहीं होते उसके इस अवलोकन पर आपकी क्या प्रतिकिर्या होगी क्योंकि उसका अवलोकन सही नहीं है वो बीज को जो बीज होता है जो बीज है उसको comparison एक सूखे बीज का comparison वो कंकर से कर रहा है तो वो चीज उसका जो अवलोकन है उसकी जो observation है उसको आप कैसे ठीक करेंगे तो उसमें आपकी क्या प्रतिकिर्या होगी यह हमको बताना है यह सही होगा बीज जो सोच रहा है कि बीज निर्जीव होते हैं नहीं बीज जीवित होते हैं क्योंकि किसी उप्यूक्त वातावरण में रखने पर उनमें जीवन की सभी प्रिक्रियाओं को दर्शाने की छमता होती है बीजो को germination of seed हम पड़ते हैं प्रापर temperature प्रापर पानी जब प्रापर environment उनको मिलता है तो उन बीजो से बाद में हमको पौषे मिलते हैं तो वो निर्जीव नहीं वो सजीव होते हैं कब जब उनको प्रापर environment मिलता है उसके साथ वो प्रिक्रिया करते हैं और फिर पूरे जीवन में जो सारी प्रितिकिल्याएं होती है उनको दर्शाने की छमता उनमें होती है तो क्योंकि बच्चा गलत अफधार ना कर रहा है वो राजमे के सूखे बीच को पत्थर से कमपैरिजन कर रहा है जो की गलत है तो उसमें यही जो है प्रतिकिर्या बल्कुल सही होनी चाहिए बाकी सारे option भी देख लेते हैं बच्चा से teacher कह रहा है क्या the seeds are not alive because they do not exhibit any properties of life वे तो बल्कुल गलत है बीज जीवित नहीं होते क्योंकि जीवित की किसी भी प्रतिकिर्या को नहीं दर्शाते बीज जीवित थे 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 नहीं आज भी है जब वे जीवित पॉधु का एक अंग थे लेकिन वे अब निर्जीव हैं नहीं ये बात भी यहां पर गलत है seeds were once alive when they were a part of living part but now they are dead once a living thing is cut or crushed it gradually dies out if it fall or fall to heal itself ये भी negative point है एक बार किसी जीवित परदाद को काटने या तोने पर यदि वहे अपने आपको स्यम स्वस्त ना कर सके तो वहे धीरे-धीरे मर जाता है इसका तो यहां से कोई भी संबंध नहीं है तो यही चीज यहां पर सही होगी बच्चे की गलत अवधारना है गलत अवलोकन किया है उसने तो उस पर आपके प्रतिकिर्या यही होनी चाहिए कि आप उसे कहेंगे बीज जो है वो जीवित होते हैं बच्चे अगर उनको प्रॉपर टेंपरेचर प्रॉपर एंवारमेंट मिले तो जीवण है जो जीवण रखने वाले जो प्राजाति यहां होती है जो वो सारी प्रतिकिर्या करती हैं वो प्रतिकिर्या वो जीव जुह वह जो प्यज है वो क्रॉपर बच्चा शन干 Prob होती तो इस तरह से हमने सारे options देखे, सारे questions देखे मुझे लगता है सारी चीज़े आपको clear हो गई होगी वीडियो चलगता है दिल से तो like करें, share करें और channel से जुड़े रहें